हेलो दोस्तो, कैसे हो आप सब लोग? फारमेशी वाला भाई यूट्यूब चैनल में आपका स्वगत है दोस्तो, अब हम पढ़ेंगे Medical Termination of Pregnancy या Medical Termination of Pregnancy इसको दूसरे नाम से जाना जाते है Pregnancy Act या बोलते है database Medical Termination of Pregnancy Act कब पास हुआ था ये ये पास हुआ था 1971 1971 ओके 1971 और जो इसके रूल्स आए और जो इसके रूल्स एपलाई हुए थे वो हुए थे 1975 ओके तो मेडिकल टर्मिनेशन और प्रेगनेंसी एक्ट ये अक्ट कब आया 1971 इसके रूल्स कब बने 1975 यानिकि ये 1975 को एपलाई किया गया इसका रूल्स वगएरा बना के इसको एपलाई किया गया तो यानिकि इसका फॉर्मेशन तो कब हुआ 1971 यानिकि एक्ट पास हुआ 1971 में और इसको एपलाई किया गया वो किया गया 1975 अब बात करते हैं ये कहता है कि मेडिकल टर्मिनेशन, टर्मिनेशन, टर्मिनेशन का मतलब है किसी चीज को टर्मिनेट करना, रोकना, उस चीज को विद्रा करना, उस चीज को रोकना, किसी भी कोई प्रोसेस सब रही है, उसको टर्मिनेट करने का मतलब है, भी हमें वो प्रोसेस रोकनी है, अब रोकनी किसक प्रेग्नेंसी रोक नहीं है तो क्यों रोक नहीं है हम उसके कारण देखेंगे और कहां पे अगर हम प्रेग्नेंसी अगर हम प्रेग्नेंसी रोकेंगे तो हम कहां पे रोक आएंगे कौन सी प्लेस होगी तो इसके बारे में हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं इसम प्रेगनेंसी सबसे पहला तक है कि जो प्रेगनेंसी का टाइम है कि तो इसमें हम बताना होता है कि 9 month, 9 month का तो normally सब जानते हैं, तो 9 month plus 7 days, क्या बताना है हमें pregnancy का time क्या होता है 9 months 9 months plus 7 days 9 months plus 7 days, और अगर दूसरा हम देखें, अगर हम week की बात करें, कई बार सब्तागा कुछ्छन भी पूछा जाता है तो 40 weeks, ओके क्या बताना है 40 weeks बताना है और फिर भी कई बार days में और पूछ लेता है कि total days कितने होते हैं तो total days होते हैं total days होते हैं 280 days ओके बाई, अगर अब हमसे वो पूछता है कि duration of pregnancy कितना होता है तो duration of pregnancy की बात करते हैं कि जो pregnancy में का जो समय होता है एक fetus का implantation होने से लेकर उसकी delivery तक का जो समय होता है, वो कितना होता है उसके बारें पूछ जाता है तो 9 months प्लस 7 days, एक तो normal से कुछ उत्तर क्या होता है कि 9 months, 9 months सब जानते हैं तो 9 months प्लस 7 days इसके बाद हमें देखें तो 40 weeks अगर सब्ता की बात करें तो 40 weeks और अगर days की बात करें तो 280 days तो यह तो है हमारा duration of pregnancy यानि की pregnancy conceive होई conceive होने के conceive होने के बाद और delivery होने तक तो इतना समय लगता है अब कुछ conditions होंगी कुछ conditions में हमें अगर कोई problem होई तो हम यह थोड़ी है कि हम उसको pregnancy कंटीनुई रखें हम उसे रोख पीता सकते हैं अगर मालों कोई problem होई आगे जाके बच्चा यानि किया तो यह तो बच्चे की तभी बच्चा की हालत खराब होती है या फिर जो फीटस होता है जो बच्चा होता है गर्व के अंदर वो मा की हालत को खराब कर रहा होता है तो कुछ ऐसी conditions होंगी या कई बार accidental pregnancy का case देखने को मिलता है तो उन conditions में अगर हम pregnancy को हम continue रखेंगे तो वो एक तरीके से अगर मा की हालत को अगर हम rape case हुआ या accidental pregnancy हुई तो क्या होगा जो बच्चा होगा तो उसको किसको उसको उसको उसके लिए problems खड़ी हो जाएंगी या फिर एक बदनामी रहती है rape case में rape case है जिसको बोल जाता है accidental pregnancy इसलिए हम क्या करते है उसको एक medical termination of pregnancy act इसके according उसको terminate किया जाता है और अगर उसकी एक दो condition और है तो वो हम देखेंगे तो अब हम देखेंगे conditions of termination allow conditions of termination allow कौन सी conditions है उनमें बच्चा का जो terminate करवाते हैं वो allow होता है तो अब हम देखते हैं अब इसके बाद में duration of pregnancy 9 months plus 7 days अगर week की बात करें तो 40 weeks और days की बात करें तो 280 days ओके इसके बाद में जब हम termination करवाते हैं तो हमें क्या देखना पड़ता है कि जैसे MTP यहनि की medical termination of pregnancy तो इसमें क्या होता है जो यह 40 weeks का मैंने समय बताया 40 weeks का समय बताया तो इसमें यह बात आती है कि बाई कितने week तक हम termination करवा सकते हैं तो यह थोड़ी है कि हम 9 weeks तक ही termination करवाई तो कुछ उसकी भी तो conditions होंगी कि कितने week तक हम termination करवा सकते हैं तो वो हम देखेंगे कि अगर condition 12 weeks तक है, जब condition 12 weeks तक है, एक condition तो वो होती है और एक condition होती है, जब condition 12 to 20 weeks. तो एक तो हम देखते हैं कि जब condition 12 weeks तक, अगर हम 12 weeks से पहले तो हम terminate वैसे ही करवा सकते हैं, लेकिन अगर 12 weeks हो गए, जैसे पहले तो हम बच्चा चारे थे या कोई कारण वैसे अब हम नहीं चारे, तो और अगर उसको 12 weeks हो गए हैं, तो हमें क्या होगा, हम उसको अपने एक registered medical practitioner की सहमत्य की जरूरत होती है, किसकी जरूरत होती है, एक registered medical practitioner की सहमत्य की जरूरत होती है, तो वो जब allow करेगा, उसके बाद में ही हम उसको terminate करवा सकते हैं, तो इसमें हमें कैसे याद रखना है, one RMP, ओके, आर एम पी, पर्मिशन, और जब बारा से बीस वीक की प्रेगनेंसी होती है, यानि कि जब बारा से बीस वीक की है, तो उसमें हमेंची ये, दो, यानि कि, टू, आर एम पी, यानि कि, दो registered medical practitioners की पर्मिशन की requirement होती है, ओके, जो भई, हम अपनी इच्छा से थोड़ी करवा सकते हैं, कि भई, हमारे जैसे फेमेल की testing होगी, उसके बाद में अगर termination possible होगा, तो भी तो termination करेंगे, ये थोड़ी है कि, अपनी इच्छा से ही, अपन करवा सकते हैं, अब इसको allow कौन करेगा, तो इसकी allowance देता है, अगर 12 week तक की pregnancy है, जैसे pregnancy का time पूछते हैं, और pregnancy time चेक करने के बाद बताते हैं, अगर 12 week तक की है, तो एक registered medical practitioner की permission से ही काम हो जाएगा, और अगर 12 week से ज़्यादा हो गए, या 12 से 20 week तक की pregnancy है, तो उसमें हमको 2 registered medical practitioner की permission की जरूरत होती है, उसमें एक की permission से काम नहीं उसमें हमको 2 registered medical practitioner की requirement होगी, जब वे दोनों permission देंगे, उसके बाद ही हम termination करवाएंगे, तो ये तो था हमारा medical termination of pregnancy act कब आया, 1971, इसके rule कब बने 1975, या rule बनके apply हुआ 1975, अब जब termination, termination का मतलब है, जो pregnancy यो continue है, उसको रोकना, terminate, terminate एक word आता है, terminate, terminate का मतलब है, रोकना, okay, terminate का मतलब है, रोकना, हमें pregnancy को रोकना है, हम pregnancy को continue नहीं करना चाते, तो ये होता है terminate, अब terminate करें, तो अगर 12 वीक तक की pregnancy है, तो एक registered medical practitioner की कम से कम, एक registered medical practitioner की हमें permission चाहिए, वो allow करेगा, तो ही करेंगे, और अगर 12 से 20 वीक तक की pregnancy का time है, 12 से 20 वीक, अगर लगवग 3 से 5 मां का, अगर गर्व हो गया, फीटस हो गया, तो हमें, दो registered medical practitioner, दो registered medical practitioners की permission की requirement पड़ेगी, तो अब जो, जैसे अब हमने देखा, कि वही 12 वीक तकी pregnancy है, तो एक RMP की permission चाहिए, अगर 12 से 20 वीक की pregnancy है, तो हमें, दो registered medical practitioner की पर हम संसी है, अब हम देखेंगे कि जो registered medical practitioner है, जो allow करेगा termination को, तो वो किस बेस के उपर allow करेगा, वो कौन कौन से parameter देखेगा, तभी तो वो allow करेगा, तो अब हम देखेंगे, conditions, अब हम देखेंगे conditions for termination, conditions of termination, अब बात करते हैं conditions की, तो conditions में, तो कौन-कौन सी इस्थितियां होंगी, situations कौन-कौन सी होंगी, जो उनमें वो हमको allow करेगा termination के लिए, तो अब जब situations की बात होती है, situations में जब पहली situation आती है, कि when accidental pregnancy, जब बात आती है, accidental pregnancy की, accidental pregnancy का मतलब है, कोई भी rape case होता है, तो rape case में उसको allow करना पड़ता है, ठीक है, तो एक तो क्या condition हो गई, कि rape case, accidental pregnancy, या rape case में उसको allow करता है, ठीक है, एक second condition क्या हो गई, failure of permanent family planning program, एक condition कब allow करेगा, कि जब permanent family planning program हमने use किया, जैसे कोई भी person है, वो permanent family planning program यूज कर रहा है, और उसके बाद भी वो मैला pregnant हो गई, तो उसको termination की allowance मिल जाएगी, वो terminate करवा सकता है, एक तो देखा हमने accidental pregnancy, याने rape case, दूसरा हमने देखा कि failure of permanent family planning program, एक condition आती है, कि इसमें क्या होता है, कि जो fetus होता है, fetus की जैसे sonograph की वगएरा करवाते हैं, उसमें fetus देखते हैं, fetus abnormal condition में होता है, या तो physically या mentally abnormal होता है, तो हम उसको terminate करवा सकते हैं, जो बच्चा पैदा होने के बाद वो अपंग होगा, या mentally disturbed होगा, तो उसका पैदा होके भी उसको problem भड़ेंगी, भड़ेंगी, तो एक termination तब आला हुए, और या फिर जैसे अगर हम pregnancy continue रख रहे हैं, जैसे pregnancy continue रखेंगे, तो 9 नमंत का duration है, और इसमें महिला के अगर कोई fetus ऐसा है कि जो या कोई problem हो रही है कि महिला को अगर pregnancy continue रख रही है, महिला अगर pregnancy continue रख रही है, तो उसकी health को adversely affect कर रहा है, अगर pregnancy continue रखते हैं, तो महिला की health physically या mentally adversely affect होती है, तो हम termination को allow करते हैं, तो ये देखी थी हमने 4 termination की condition, तो पहल फर्स्ट कंडिशन थी वो थी वेन एक्सिडेंटल प्रेगनेंसी फर्स्ट कंडिशन क्या थी वेन एक्सिडेंटल एक्सिडेंटल प्रेगनेंसी एक्सिडेंटल प्रेगनेंसी का मतलब होता है रेप केस एक्सिडेंटल प्रेगनेंसी एक्सिडेंटल प्रेगनेंसी या इसको बोला जाता है normally rape case क्या बोला जाता है कि जब भी कोई rape case होता है तो rape case में pregnancy को termination की allowance मिल जाती है क्योंकि rape case के बाद में महिला की इज़त को देखते हुए उसको termination की allowance उसकी permission मिल जाती है और इसके बाद में हम देखें when जब continue रखते हैं pregnancy को when continue pregnancy pregnancy health of health of health of woman is mentally and physically physically adversely affected adversely affected तो एक तो हमने देखा कि when accidental pregnancy केस को बोल जाता है rape case जब rape case की condition में हम अलाव करते हैं और जो second वाली condition किया है when continue pregnancy जब हम pregnancy को continue रखते हैं health of women health of pregnant woman or lady woman is mentally and physically adversely affected अगर हम pregnancy को continue रखते हैं तो जो बच्चे की मा है यानि कि जिसको यानि कि जो बच्चे की मा है उसकी health या फिजिकली या mentally adversely affect होती है यानि कि उसके physics पर यानि कि उसका सरीर पर और उसके दिमाग पर अगर विपरीत प्रभाव पड़ता है तो हम उसको termination को allow करेंगे या फिर हम देखें कि जब when fetus कि जब जो fetus है when fetus is physically or mentally when fetus is mentally and physically when fetus जो भुन है जो बच्चा है गरब में वो या तो मांच्ची ग्रूप से या शारी रूप से mentally या physically physically incomplete है या incomplete की वज़ाए हम तो देखें कि physically या mentally adversely affected है physically या mentally adversely adversely affected है क्या है या adversely affect होती है यह एक वर्ड आता है injurious to health when continue pregnancy the health of mother is injurious injurious होती है या mentally या physically health जो होती है मदर की उसको disturb करता है और जो third part जो है when fetus is जो fetus होता है वो ही या तो mentally या physically abnormal या तो mentally या physically abnormal होता है ठीक है ये adversely affected की वज़ाए हम लिखें abnormal और यहां पे भी abnormal जो fetus है या तो physically या mentally abnormal होता है तो हम अलाव करते हैं या जो continue pregnancy को हम continue करते हैं तो जो woman की health है वो physically या mentally abnormal होती है जैसे pregnancy को continue रखें और अगर mother की जो mother की health है वो physically or mentally disturbed होती है या abnormal होती है तो हम अलाव करेंगे या जो हमारा जो fetus है जो maa के गरवे जो fetus है वो खुदी mentally or physically abnormal है तो हम उसको भी termination के लिए अलाव करेंगे क्योंकि जो बच्चा ही यानि कि physically or mentally abnormal है तो वो यानि कि उसका बर्त के बाद में उसकी problem भड़ जाएंगी पता नहीं कितना जीएगा जी पाएगा नहीं जी पाएगा तो इससे अच्छा है उसको termination की permission दे दी जाती है और इसके बाद में एक condition और आती है एक condition तो देखी हमने क्या accidental pregnancy एक देखी कि जो mentally और physically जो fetus है वो disturb होता है जो abnormal होता है और एक हमने देखी कि अगर हम pregnancy को continue रुखते हैं तो mother की health injurious होती है या mother की health physically या mentally abnormal होती है और इसके बाद में एक final और last last and final condition क्या है इसमें आता है failure इसमें क्या आता है failure failure of family planning program family failure of family planning program family planning program ओके तो एक condition क्या हुई कि जैसे कोई couple है कोई couple जिसने family planning program लिया हुआ है या जो family planning program उसको उसकी guidance को follow कर रहा है और उसके बाद में भी अगर वो pregnancy को conceive कर जाती है मेला तो उसको termination की allow है अब जैसे बात आती है family planning program वाली को allow तो कर दिया allow कर दिया लेकिन इसमें भी अगर family planning की बात करें तो दो तरीके से होती है एक temporary अब यहां पर condition क्या आती है वह मेला जिसमें permanent family planning program permanent family planning program अप्लक के अनुसार वो है तो उसको termination की allow termination करवा सकती है वो क्योंकि उसका जो उसने family planning program permanent family planning program है वो लिया हुआ है और उसके बाद में भी वो pregnant है तो उसको termination की allowance है तो यह देगी थी हमने चार condition तो पहली condition तो क्या थी कि when accidental pregnancy हमें क्या आयद रखना है accidental pregnancy rape case एक condition हो गई दूसरी condition क्या थी कि जो fetus है वो mentally and physically abnormal होता है तो हमको क्या allowance मिल जाती है termination की अगर हम pregnancy को continue रखते है तो जो mother की health है उसके लिए अगर वो injurious to health अगर वो mother की health है उसको उसके लिए injurious होता है या उसकी health को mentally और physically disturb करता है तो हम उससी को termination को allow करेंगे या फिर क्या होता है कि जब failure of failure of family planning program failure of family planning program अगर कोई couple है उसने family planning program को follow किया है family planning program को follow किया है तो भी वो भी वो क्या करवा सकता है termination करवा सकता है termination करवा सकता है जा इसके बाद में हम देखेंगे जो यह तो हमने अब तक क्या देखा duration of pregnancy एक तो यह देखा इसके बाद में कि जब हम time देखते हैं 9 month plus 40 days यह देखा इसके बाद वे हम termination करवाएंगे तो minimum time क्या है और maximum time क्या है यानि कि 12 week तक की pregnancy होती है तो उसको हम यानि कि हमने देखा कि दो condition है अगर 12 week तक की pregnancy है तो उसको हम एक registered medical practitioner کی allowance पो या उसकी permission पर हम terminate करवा सकते हैं और अगर 12 से 20 week की pregnancy है तो हमको दो registered medical practitioner की permission की आवशक्ता होगी इसके बाद हमने देखी condition condition of termination की किन किन conditions में हमको termination की जो permission वो allowed हो जाएगी इसके बाद में हम देखेंगे कि जो termination होगा जहाँ पे जैसे termination कहा होता है hospital में करवाना पड़ेगा तो termination का जो place termination के place की बात करें कि हम termination कहां पर करवाएंगे बात करें termination तो termination में हम करवाएंगे काट करवाएंगे approved hospital approved hospital approved hospital by अपर्मिशन दी हुई है तो हम वहीं पर उसका टर्मिशन करवाएंगे ठीक है तो कहां करवाएंगे approved hospital by the government government उनको permission दी हुई है तो हम उनहीं में करवाएंगे और बात करते हैं कि जो अब जैसे हमने termination करवाया कहां पे करवाया उसी hospital में करवाया है जहां पे government ने उसको permission दी हुई थी उसको approve किया हुआ था अब हमने termination करवा लिया termination कर जो record होते हैं वो कब तक maintain किये जाते हैं 5 साल तक 5 years तक तो इसमें क्या होता है जो record है record maintain in close custody record maintain in close custody जो जैसे हमने termination करवाया तो वो जैसे एक register जो होता है जो register होता है register maintain करना पड़ता है register में पेसेंट का नाम पेसेंट के ने कब वो termination करवाया उसकी date कौन सा method अपनाया वो चीज़े लिखी जाती है और जो record बना लिया जाता है कि यह उसका record है पेसेंट के बारे में तो record उसको maintain record जो होता है उसको close custody में रखा जाता है और उस record को 5 साल तक maintain किया जाता है record maintain in close custody till till 5 years अब हमने क्या देखा जैसे बई प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी का प्लेस तो प्लेस तो हमें टर्मिनेशन कहां करवाएंगे टर्मिनेशन करवाएंगे कोई भी होस्पिटल जिसको कोई भी होस्पिटल जिसको government ने authorize किया हुआ हो या approved hospital by the government जो government के दवारा approved hospital है उनी में हम टर्मिनेशन करवाएंगे अब टर्मिनेशन करवाएंगे तो टर्मिनेशन का एक record रखा जाएगा बकायद एक register बनाया जाएगा उस register में उसकी जो सारी details है वो रखी जाएगी और जो register है उसको जैसे register register है रजिस्टर चल रहा है अब जैसे register भर गया जैसे कई बार हो जाता है register complete fully भर जाता है तो ऐसा नहीं है कि वो register भर गया तो उसको वैसे ही रख देंगे उसको पाँच साल तक medical termination of pregnancy act अब बात करें medical termination of pregnancy act की तो ये कप पास हुआ 1971 इसके रूल कब बने 1975 इसमें जो duration of pregnancy क्या बताया 9 month plus 7 days या 40 weeks या 280 दिन राइट ठीक है 280 दिन इसके बाद में हमने देखी जो pregnancy का duration है उसमें जो हमको डॉक्टर की permission चीए रजिस्टरड मेडिकल practitioner की permission चीए अगर 12 week की pregnancy है तो एक रजिस्टरड मेडिकल practitioner की permission से काम हो जाएगा और अगर 12 से 20 week तक की pregnancy है तो हमको 2 रजिस्टरड मेडिकल प्रक्टिशनल की permission की requirement होगी अब इसके बाद में हमने देखा था condition of termination इसमें हमने देखा कि अगर accidental pregnancy है यानि की rape case की rape वाला case है तो हम terminate कर वा सकते हैं और इसके बाद में हमने देखा कि अगर फिटस mentally और physically abnormal है तो हम उसको terminate कर वा सकते हैं और अगर हम pregnancy को continue रखते हैं जो फीटेस की मां है अगर उसको फिजिकली या मैंटली एबनॉरमल होती है या तो फीजिकली या मैंटली एबनॉरमल हो तो हम टर्मिने पर सकते हैं या अगर जैसे वो जो बच्चे की मा है यानि की जो pregnant औरत है उसकी health को injurious करता हो या उसकी life के लिए life threatening problem create करता हो तो हम इसको termination को allow करते हैं एक termination को allow करते हैं वेन failure of family planning program जब family planning program fail हो जाता है तो हम क्या termination को allow करते हैं और इसके बाद में हमने जो last and final देखा कि termination कहा होते हैं और जो इसके बाद में हमने देखा जो records होते है रिकॉर्ड मेंटेन तिल फाइव इयर पांच साल तक हमने सुद्ध में पिल्कुत सही समझ रहा है कि जब हमारा जैसे जो register चल रहा है register में record maintain है और उस register फिल हो जाता है जैसे register पूरा भर जाता है उसके बाद में भी उसको 5 साल तक maintain किया जाता है तो ये था हमारा pregnancy act अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें